Hello everyone, welcome to the class. और शुरू करते हैं आज हम हमारा टॉपिक इवोल्यूशन, जो कि स्टूडेंट्स के द्वारा सबसे ज़्यादा चाहा गया था। अगर आप पिछले वीडियोस को देखें, कमेंट्स देखें, या फिर हम मैं मुझे पर्सनली बहुत से स्टूडेंट्स ने कहा कि सर ये टॉपिक हमें डिफ़िकल्ट लग रहा है, तो इसे जो है हम कैसे पढ़ें, क्या पढ़ा जाए इसमें। तो ये कंप्लीट टॉपिक हम करेंगे यूट्यूब पर। तो इसमें के लिए आप जो सबसे पहले, जैसा कि you know very well, आपने सभी ने सब्सक्राइब करना है चैनल को, शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट्स के माध्यम से बताते रहें कि सर हमें इस टॉपिक की नीड है, हम वो टॉपिक यूट्यूब पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं, बात करते हैं इवेल्युएशन की और असेसमेंट की। ये तीन टर्म है। ठीक है, मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बताऊँ कि अगर हम बात करें पूरे एकेडमिक ईयर की, ठीक है, तो इस पूरे एकेडमिक ईयर के दौरान मान लीजिए ये है, तो यहाँ पर हम कहेंगे कि इवैल्यूएशन जो है वो चलता रहता है, इवैल्यूएशन जो है वो चलता रहता है। जब एक विद्यार्थी स्कूल में कदम रखता है उसके बाद उसका जो है वो मूल्यांकन जो है वो चलता रहता है किसी न किसी माध्यम से। इसके अंदर पार्ट्स आ जाते हैं कुछ एक। मान लीजिए हम ये कह सकते हैं कि ये जो है वो मेजरमेंट है और मान लीजिए ये है असेसमेंट है। ठीक है, इन दोनों में क्या फ़र्क है, यानी ये दोनों पार्ट किसके हैं, ये दोनों किसके अंडर आते हैं, ये एवोल्यूशन के अंदर ही आते हैं। इनको एक भी किया जा सकता है, इनको एक भी किया जा सकता है, ये दोनों एक भी हो सकते हैं, क्योंकि है तो ये परीक्षाएं ही, है तो ये परीक्षाएं। तो अगर किसी विद्यार्थी को स्कूल में एडमिशन लिया जाता है तो उसका मूल्यांकन किया जाता है, यानी उसको जो है वो टोटल पर्सनैलिटी टेस्ट किया जाता है उसका समय समय पर अकॉर्डिंग टू नीड, तो वो हो जाता है इवैल्यूएशन। और जो पेन कॉपी से रिलेटेड बातें होती है, जहाँ पर नंबर की बातें होती है, जहाँ पर डेवलपमेंट की बातें होती है, ठीक है, वो हो जाती है मेजरमेंट एंड असेसमेंट। फिर जो है वो इनके अंदर बहुत सारे, इनके अंदर जो है वो बहुत सारे टेस्ट आ जाते हैं, जैसे मेजरमेंट के अंदर और असेसमेंट के अंदर जो है वो अचीवमेंट टेस्ट आ जाता है, ठीक है, डायग्नोस्टिक टेस्ट आ जाता है, ठीक है, फॉर्मेटिव। अब देखो अचीवमेंट टेस्ट होगा वो दो प्रकार से होता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट और समेटिव असेसमेंट, इसी तरह से चलेगा। मतलब ये क्या है, औखा क्यों लग रहा है विद्यार्थियों को, परेशानियां क्यों आ रही है, क्योंकि जब हम देखते हैं कि इवोल्यूशन, असेसमेंट, मेजरमेंट, तो इनको अलग अलग मान लेते हैं, या फॉर्मेटिव समेटिव अलग चीज़ है, अचीवमेंट अलग चीज़ है, इस तरह से मान लेते हैं। होती ये एक ही प्रोसेस है। देखते हैं इसको आज किस तरह से हम कंप्लीट करें। तो सबसे पहले हमें जानना है कि क्या चीज़ें हैं, क्या मेजरमेंट है, क्या असेसमेंट है। एक एक शब्द को अच्छे से पढ़ेंगे। इनमें हम ये देखने वाले हैं सबसे पहले कि सबसे पहले जो वर्ड दिखा है मेजरमेंट जो है वो क्या होता है। मेजरमेंट क्या होता है, मेजरमेंट को मापन बोला जाता है, और मापन का मतलब मापना, यानी हमें माप कर कुछ ना कुछ अंक मिलेगा। ध्यान रखें यहाँ पर मेजरमेंट के अंदर अंक शब्द जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, स्कोर शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ।
ठीक है, नंबर, और क्या चीज़, और क्या चीज़, स्कोर। ये तीनों बहुत अच्छे शब्द हैं इसको डिफाइन करने के लिए। यानी मेजरमेंट जब होगा न कोई ना कोई हमें अंक मिलेगा, पाँच सात दस डेढ़ सौ पाँच सौ हज़ार, और उसके बाद हमें नंबर मिलेंगे, सेम है, स्कोर करना पड़ेगा हमें, ठीक है। देखिए जरा, मेजरमेंट इज एन EVALUATION. देखो पहली बात ये हो गई, पहली बात ये समझे कि मेजरमेंट EVALUATION का ही पार्ट है, है ना, expressed in quantitative, quantitative terms. मैं यहाँ पर अगर चौथा शब्द लिखूं तो यही है। ये चार शब्द अगर आपको किसी भी पेपर में या किसी भी क्वेश्चन में मिलते हैं तो उसका आंसर होगा मेजरमेंट। क्यों? अंक लेके आना। मान लीजिए किसी विद्यार्थी को सौ नंबर का पेपर मिला, ठीक है, उसने जो सौ नंबर में से जो है वो 94 स्कोर किया, ठीक है, 94 स्कोर किया, तो ये अंक है, नंबर है, उसका स्कोर है और ये क्वांटिटी है उस नंबर की, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान में रखेंगे कि अगर किसी चीज़ को अंक में, नंबर में, ठीक है, इस तरह से डिफाइन किया जाता है तो वो मेजरमेंट होता है। उसके बाद देखिए असेसमेंट क्या होता है, ठीक है। उसके बाद मैंने देखा असेसमेंट कि assessment is a process, continuous चलता है भाई, ये सारी चीज़ें कंटिन्यूस चलती है एकेडमिक ईयर के दौरान, ठीक है। Process of collecting, reviewing and using data for the purpose of improvement. Assessment क्या होता है कि मेजरमेंट जो है, ये मान लीजिए कि मेजरमेंट जो है, मेजरमेंट से जो हमें डेटा मिला, यानी मेजरमेंट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक टेस्ट लेना पड़ेगा। मान लीजिए एक टेस्ट लिया, मैं सिर्फ पढ़ाई से जोड़ता हूँ बात, ठीक है, वैसे तो हाइट मापना ये वगैरह कुछ भी, वेट मापना, वो क्या चीज़ें हो जाती है, ठीक है, मेजरमेंट ही हो जाती है। जैसे अपने जनरली क्या करते हैं, मेजरमेंट ले लिया क्या कपड़े सिलवाने, वैसे बोलते हैं ना मेजरमेंट, तो संख्या में लिखना वो होता है। मान लीजिए टेस्ट लिया, क्लासरूम में पढ़ाया गया और टेस्ट लिया जिसे कहते हैं अचीवमेंट टेस्ट। अब ये अचीवमेंट टेस्ट जो है वो यूनिट का होता है, ठीक है, या फिर during the teaching learning process लिया जाता है, ठीक है, तो हो जाता है फॉर्मेटिव असेसमेंट। और अगर सिलेबस का लिया जाता है, पूरे सिलेबस का लिया जाता है, या फिर at the end of the syllabus लिया जाता है, तो समेटिव असेसमेंट। मान लीजिए ये हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर इन दोनों में से ये जो है वो नहीं होगा, ये यहाँ पर नहीं होगा, इसमें जो है वो असेसमेंट में ये जो है वो अपने नहीं करेंगे, क्योंकि इसके बाद डेवलपमेंट की संभावनाएं नहीं रहती है। वैसे बोला जाता है समेटिव असेसमेंट और फॉर्मेटिव चलता रहता है, ठीक है। तो असेसमेंट के अंदर मान लीजिए ये मेजरमेंट के लिए हमने क्लासरूम में पढ़ाया, पढ़ाने के बाद एक टेस्ट लिया, टेस्ट में हमें पता चला कि विद्यार्थी का स्कोर क्या है, कितने नंबर आए, ये पता चला। अब उस डेटा को कलेक्ट किया, रिव्यू किया और यूज किया किसके पर्पज के लिए, इंप्रूवमेंट। यानी इंप्रूवमेंट करने के सेंस में अगर हम देखें तो हमारा कौन सा शब्द आता है, वो आता है असेसमेंट। यानी जहां जहां इंप्रूवमेंट हो रही है, जहां जहां हम सुधार कर रहे हैं, जहां जहां हम गलतियों को पकड़ के उनको सही कर रहे हैं, जहां जहां हम जो है वो अच्छा करने का प्रयास कर रहे हैं, वो असेसमेंट होता है।
समझे इस बात को, बहुत ईजी वे में चलेंगे। मैं कह रहा था कि ये दोनों EVALUATION के अंडर आते हैं और दोनों एक भी हो सकते हैं, ठीक है। In the learning process it is the part of curriculum, ये भी एक जो है ये सारे ही करिकुलम का पार्ट है। तो लास्ट वाली लाइन अगर अवॉइड करें, लास्ट में पढ़े तो भी बढ़िया बात है, ठीक है। मेजरमेंट नंबर देगा, उन नंबर से प्रयोग करके उन नंबर को ध्यान में रखते हुए हम क्या करेंगे, अपने आप को इम्प्रूव करेंगे, अपने नॉलेज को बढ़ाएँगे। तो वो क्या हो जाता है, असेस करना, खुद को आकलन करना, ठीक है। वो टीचर के द्वारा भी होता है और वो स्टूडेंट के द्वारा भी होता है। उसके बाद देखिए EVALUATION क्या होता है। EVALUATION is described as an act of passing judgement, बहुत ही शानदार शब्द है, स्टैंडर्ड पास करना, जजमेंट पास करना, यानी निर्णय दे देना, निर्णय दे देना, judgement on the basis of the standards, basis of the standards यानी ए प्लस बी प्लस, इस तरह से A, A plus B, B plus, उसके हिसाब से it is the decision making power. ये देखिए, ये डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होती है। क्या होती है? डिसीजन मेकिंग प्रोसेस, यानी जजमेंट देता है। भाई मैं हमेशा कहता हूँ क्लासरूम में, मुझे बड़ी अच्छी लगती है ये बात, शायद आपने भी ये बहुत बार सुनी होगी और आपको भी ये चीज़ पता लग गई होगी कि शब्द जो है वो बदल जाएँगे, आइडिया वही रहेगा, विचार वही रहेगा। देखिए जजमेंट देना है यानी निर्णय देना है, यानी निर्णय दे देना है, उसके बाद डिसीजन मेकिंग, ये भी जजमेंट होता है। EVALUATION क्या होता है? EVALUATION के बाद में हम ये कहते हैं EVALUATION जजमेंट देता है, ग्रेड्स देता है, स्टैंडर्ड देता है हमें, यानी हमें प्रमोट करता है एक क्लास से दूसरी क्लास में EVALUATION। EVALUATION का जो है वो रिजल्ट है वो लास्ट में हमारे सामने शो किया जाता है। These all the terms are the part of curriculum, ये सारे किसके पार्ट है? करिकुलम के हैं। थोड़ा सा इसको समझिए, थोड़ा सा इसको समझिए कि हमने मेजरमेंट किया, एक टेस्ट लिया जिसके अंदर बच्चों को अचीवमेंट टेस्ट दिया गया। अब टेस्ट में नंबर आए जो है वो क्या, 10 में से 3, मान लीजिए 3 आए, पहले 94 आए थे सर, अब 3 कैसे? ऐसे ही होता है भैया, 3 आ गए। अब हमें पता लगा ये नंबर कम है। अब हमने इस डेटा को, ठीक है, यहाँ से जो है वो डेटा मिला, इस डेटा को कलेक्ट किया, रिव्यू किया, पता किया क्या प्रॉब्लम है और इम्प्रूवमेंट करी। अब हम इम्प्रूवमेंट, हमारा उद्देश्य क्या है यहाँ पर, हमारा उद्देश्य क्या है मेजरमेंट में कि कितना अचीव किया, कितना सीखा। यहाँ हमारा जो उद्देश्य क्या है कि हम इम्प्रूव करना है, हमें हमें खुद को क्या करना है, इम्प्रूव करना है, ठीक है। अब इन सभी को इम्प्रूव कर करा के साल के लास्ट में जो है वो, ठीक है, यहाँ से यहाँ से डेटा जो किसको मिलता है, EVALUATION को मिलता है। और लास्ट में EVALUATION क्या करता है, एक डिसीजन पास कर देता है कि इसे प्रमोट किया जाए अगली कक्षा में, ग्रेड दी जाती है, स्टैंडर्ड्स फिक्स होते हैं यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन या बोर्ड के द्वारा, वो प्रदान कर दिए जाते हैं। इन तीनों में कभी भी कंफ्यूज होना जो है वो नहीं बनता, आपने कंफ्यूजन में नहीं होना है। उसके बाद देखिए कि EVALUATION या असेसमेंट, असेसमेंट की बात की जा रही है यहाँ पर, EVALUATION की नहीं, मैं यहाँ पर असेस की बात कर रहा हूँ, असेसमेंट की बात कर रहा हूँ। देखिए असेसमेंट जो है वो सीसीई के माध्यम से जो है वो हमारे सामने प्रस्तुत किया गया, सीसीई के माध्यम। और सीसीई सितंबर 2009 में हमारे सामने आया, हमारे स्कूल्स में लागू हुआ। अब उससे पहले क्या था, क्या था कि जैसे ये कोई एक साल है, यहाँ से जो है वो जुलाई से कोई साल शुरू हुआ और लास्ट में मार्च के अंदर यहाँ पर एक परीक्षा होती थी और यहाँ पर एक परीक्षा। अब इन परीक्षा में क्या होता था, विद्यार्थियों के यहाँ पर किसी भी प्रकार का कमियों का पता नहीं लगता था। अब कमियां का पता नहीं लगेगा, सुधारेंगे क्या होती, अगर रोग का पता ही नहीं लगे तो रोग को सुधारेंगे कैसे, तो गलत हो जाती है बात। तो यहाँ पर क्या होता है, नंबर आते थे, आप देख सकते हो, एग्जाम्पल मैं बता दूं आपको कि जब जब आपने पुरानी 2009 से पहले की कोई मार्कशीट देखते हो तो 60% जो अंक मर के आते थे, ठीक है, और आज जो 95 वाले सुसाइड कर रहे हैं, कहते हमारे तो कम है, कितने कम है, बोले 5% कम है। तो ये फ़र्क क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर क्या है, एक जो है एजुकेशन जो है, शिक्षा जो है बर्डन सी लगती थी, क्योंकि पढ़ने लगे अर्धवार्षिक परीक्षा फिर वार्षिक परीक्षा, सुधार पर कोई काम नहीं किया गया। 2009 के बाद में क्या हुआ कि हमें समय समय पर हमारी ज़रूरतों का पता जो है वो लगने लग गया, जैसे formative, formative, summative, formative, formative और समेटिव, ये कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव प्रोसेस जो है वो चलने लग गई, जिसके माध्यम से विद्यार्थियों को यूनिट्स का टेस्ट लिया जाता है, पूरी सिलेबस का टेस्ट लिया जाता है और उनकी कमियों का पता लगा के आकलन करके उनमें डेवलपमेंट की जाती है। और वर्तमान परिस्थितियाँ आप देख सकते हो कि विद्यार्थी अपने स्कोर को कहाँ तक लेके जाता है। तो ये ज़रूरत क्यों पड़ी इसकी, इसकी बात करते हैं, ज़रूरत क्यों पड़ी। टू लर्न डिजायर्ड स्किल, यानी मान लीजिए ये किसी विद्यार्थी का पहला दिन है स्कूल में और यहाँ पर इन्होंने क्या हुआ, पहली दूसरी तीसरी कक्षा तक पढ़ा। अब मान लीजिए यहाँ तक कुछ एक स्किल जो है वो डेवलप नहीं हो पाई, तो हम क्या करेंगे, टेस्ट के माध्यम से उनका पता करेंगे और इनको लर्न करवाएंगे वो स्किल, उन स्किल में जो है प्रोफिशिएंट बनाएंगे उनको। तो पहला ये था कि अगर भाई ज़रूरत क्यों पड़ी इस तरह की असेसमेंट की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि हमें डिजायर्ड स्किल जो रह जाती थी ना, यानी मान लीजिए पहली क्लास में किसी कक्षा में या पाँच चार दिन जो है कोई विद्यार्थी नहीं आया तो उसे कुछ ना कुछ तो लॉस होगा, वो भरपाई नहीं हो पाती थी, पूर्ण नहीं हो पाता था। उस उन स्किल को, उस नॉलेज को लर्न करवाने के लिए ये शुरू किया गया। उसके बाद to apply what is learn, what is learn, तो जो अप्लाई अप्लाई किया जाता है, अप्लाई करना मतलब उस अपने नॉलेज को प्रयोग करना भी आना चाहिए। जैसे एक पेपर की बात करें, 2018 में नहीं 16 में जो पेपर हुआ, उस पेपर का लेवल जो अगर देखें ना उस पेपर को तो बहुत ही आसान था, दिखने में बड़ा आसान था, लेकिन उसे अप्लाई करना, अपनी नॉलेज को उस पेपर में अप्लाई करना जो है वो एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क था।
तो विद्यार्थियों को लग रहा था ये भी सही है, वो करके आ गए और क्वेश्चन हो गए गलत। तो इससे जो है वो पता लगता है कि एप्लीकेशन भी हमें आना चाहिए, कैसे हमें नॉलेज को अप्लाई करना है ये भी हमें पता होना चाहिए। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए, to enable the student to work in groups as well as individual, यानी यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्टिविटी करवाई जाती है असेसमेंट के माध्यम से, जिनमें क्या होता है कि विद्यार्थी सोशल एक्टिविटीज, सोशल एबिलिटी को डेवलप करता है, वो ग्रुप में भी वर्क करता है और, और किसमें करता है, है ना, इंडिविजुअल भी वर्क करता है। To develop high level skills, ये हाई लेवल स्किल्स का मतलब है अपनी कॉम्पिटेंसीज को बढ़ाता, यानी ये चार चीज़ें जो है वो 2009 से पहले नहीं होती थी, इन पर कोई फोकस नहीं था। वर्तमान में ये चार चीज़ें हैं तो आप नंबर भी देख सकते हो विद्यार्थियों के। तो ये ज़रूरतें थी, साधारण बात है, पूछा जा सकता है आपसे। और कैसे अप्लाई करें अब इसको, हम असेसमेंट के माध्यम से कैसे विद्यार्थी को जो है वो डेवलप करें, तो बाय अप्लाइंग मल्टीपल मेथड। सबसे पहले अगर आपका मेथड सूटेबल नहीं है, मान लीजिए आप किसी कक्षा में पढ़ा रहे हैं और कक्षा में पढ़ाते समय विद्यार्थियों को बार-बार ये सामना करना पड़ रहा है कि उन्हें समझ में नहीं आ रहा है, तो you should change your method, यानी अलग-अलग तरीके डेवलप किए गए हैं जिनके माध्यम से हमें पढ़ाना है। तो मेथड्स को अप्लाई करिए, अलग-अलग मेथड्स को अप्लाई करना एक टीचर को आना चाहिए ताकि विद्यार्थियों की लर्निंग जो है वो ज़्यादा हो सके। क्यों होता है? क्योंकि सब्जेक्ट डिफरेंट है, स्टूडेंट डिफरेंट है और मेथड भी बहुत सारे हैं। यानी एक क्लास में अगर हम देखें तो सभी बच्चे एक ही मेथड से पढ़े ऐसा संभव सामान्यतः नहीं होता, क्योंकि अलग-अलग बुद्धि लब्धि, अलग-अलग लेवल, अलग-अलग मेंटल एबिलिटी के लोग वहाँ पर बैठे होते हैं, स्टूडेंट बैठे होते हैं। उनके लिए हमें इंडिविजुअल अटेंशन भी देनी पड़ेगी और उनके लिए अलग-अलग भी सब्जेक्ट अलग है, स्टूडेंट्स की एबिलिटी अलग है, तो मेथड्स ऑफ टीचिंग अलग क्यों नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए। तो हम अलग-अलग मेथड्स के द्वारा असेसमेंट को अपने जो है क्या डेवलपमेंट कर सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए, by focusing on individual difference and by providing feedback. अब देखिए इंडिविजुअल डिफरेंस, टीचर को पता लगना चाहिए कि इस विद्यार्थी में ये इंप्रूवमेंट है, इसकी ये ज़रूरत है, इसकी ये नीड है, और उसे समय-समय पर फीडबैक देने से ये चीज़ें जो है वो डेवलप हो सकती है। हम विद्यार्थी को कहाँ तक है ना पिचानवे प्रतिशत, अट्ठानवे प्रतिशत लेके जा सकते हैं। वर्तमान परिस्थितियों में आप देख सकते हो कि स्कूल्स के रिजल्ट जो है बहुत ही शानदार रहते हैं और विद्यार्थी बहुत ही अच्छी अच्छी रैंक से सेलेक्ट होते हैं। तो ये आपका मैटर है कि इस तरह से हमें अप्लाई करना चाहिए। What should not be done while assessing a student, क्या नहीं करना चाहिए हमें, एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए असेसमेंट के दौरान, यानी असेस करते समय। पहला, लेबलिंग नहीं होनी चाहिए, किसी प्रकार का लेबल नहीं लगाएँ कि विद्यार्थियों को ऐसे ऐसे नहीं कहेंगे तो तो है ही ऐसा, तुम तो ऐसे ही हो, तुम्हें तुम मूर्ख हो, तुम सीख नहीं। कोई भी नामांकन नहीं जो है, नामांकन नहीं किया जाना चाहिए, यानी नाम जो है वो नहीं रखना चाहिए विद्यार्थी को, लेबल नहीं लगाना चाहिए, कंपैरिजन नहीं होता। दो विद्यार्थी है, ठीक है, ये दो जो है वो विद्यार्थी है, अब इन दो, दो, दोनों विद्यार्थियों की मेंटल एबिलिटी जो है वो एक नहीं हो सकती।
हो सकता है ये विद्यार्थी एक बार में ही पढ़ जाए और इसको तीन बार बताना पड़े। अब हम इसको इसको इसकी रेल बना दे, बोले तू ये ये देख, ये सीख रहा है, तेरे को क्या हुआ पड़ा है, वो गलत बात है भाई। ये अलग मेंटेलिटी का बंदा है, ये अलग मेंटेलिटी का बंदा है, ठीक है। तो इनके दिमाग अलग अलग है, तो कंपैरिजन किस माध्यम से होगा? और हमारे तो एक रिवाज आई पड़ी है कि उनके लग गया तू क्यों नहीं लगा, उनके नौकरी लग गया तू क्यों नहीं लगा, ऐसा भी होता है। तो ये कंपैरिजन नहीं होता भाई किसी का भी। इस विद्यार्थी को खेल में इंटरेस्ट है, ये जो है वो क्रिकेट में ना है ना शॉट पे शॉट लगाया जा रहा है, बहुत कुछ कर रहा है, इसको पढ़ाई में इंटरेस्ट है, ठीक है। फिर जो है वो ये कोई आई है, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। अब ये क्या है, इसको जो है वो किसी में है ना फैशन डिजाइनिंग में जो है वो क्या है इंटरेस्ट है, ठीक है। ये देखो फैशन डिजाइन, ठीक है, इसको फैशन डिजाइनिंग में क्या है इंटरेस्ट है। अब इन तीनों को कह दे कि आप जो है वो इंग्लिश के अंदर जो है वो रीट वाला पेपर सोल्व करके दिखाओ, तो भाई साहब जो है वो ये ये तो कर देगा क्योंकि इसको पढ़ने का शौक है, ये नहीं कर पाएगा और ये दीदी भी नहीं कर पाएगी, ठीक है, ये भी नहीं कर पाएगी। क्यों नहीं कर पाएगी? क्योंकि इनका इंटरेस्ट अलग है, इनका इंटरेस्ट अलग है, तो इनमें कोई कंपैरिजन नहीं है। ये खेल में अच्छा कर सकता है, ये पढ़ाई में अच्छा कर सकता है, ये अपने पर्सनल बिजनेस में अच्छा कर सकता है, तीनों ही हाईएस्ट लेवल तक पहुंच सकते हैं। तो आप कंपैरिजन किसी का नहीं करना, कंपैरिजन हम नहीं कर सकते। उसके बाद देखिए कंपटीशन, विद्यार्थियों के बीच में किसी भी प्रकार का एक माध्यम से हम कंपटीशन नहीं रख सकते कि चलो तुम दोनों, अब इन दोनों को बोले कि आप सेकंड ग्रेड वाला पेपर करके दिखाओ, तो ये कंपटीशन हो गया। अब इस ये क्या हो जाएगा पास, और ये क्या हो जाएगा डिमोरलाइज हो सकता है। अब इसको इसके अकॉर्डिंग पढ़ाना पड़ता है, ठीक है। नेगेटिव स्टेटमेंट हमें नहीं देने, किसी भी विद्यार्थी के नेगेटिव स्टेटमेंट पहुंचते हैं, क्योंकि क्यों? क्योंकि विद्यार्थी शिक्षित होने के लिए आया है, वो बहुत सी बातें नहीं जानता। It's our duty to make them learn, ये हमारी ड्यूटी है कि हम उसको समझाएं। उसके बाद हमने जो है वो आगे आने वाली क्लासेस में इसको और कंटिन्यू करेंगे। आप जो है वो अब तक की इन बातों को देखिए, क्वेश्चन करिए, जो है वो आप गूगल से कर सकते हो, किसी किताब से कर सकते हो, नेट से करिए, सभी तरह से आप क्वेश्चन करिए असेसमेंट और EVALUATION और मेजरमेंट के। इसको हम कंटिन्यू करेंगे आगे वाली क्लास में। Once again I remind you कि आप जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि जितना ज़्यादा ये प्रोसेस चलती रहेगी हमारे एफर्ट्स उतने ही बढ़ते चले जाएंगे और आपके जो है वो पेपर में बहुत अच्छे अंक आने के चांसेस इसलिए हो जाएंगे क्योंकि आपको मैटर मिल रहा है। जी हाँ, बढ़ते रहिए और शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं कि कौन से टॉपिक में आपको परेशानी आ रही है। धन्यवाद, मिलते हैं अगली क्लास में।